So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी आपका अटल बिहारी वाजपेयी सैफई इटावा में काउंसलिंग का गुड अपडेट आपके लिए आ चुका है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना और आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई भी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। जैसे कि आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट मिलेगा या फिर प्राइवेट मिलेगा, और आपको काउंसलिंग करवानी भी चाहिए या फिर नहीं करवानी चाहिए, कितने नंबर वाले काउंसलिंग करवा सकते हैं, कितने नंबर वालों को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। और देखो काउंसलिंग का अपडेट यहाँ पर आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे अभी हम इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आ चुके हैं, अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश। तो जैसे हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे नोटिफिकेशंस आपको शो हो रहे होंगे। तो देखो सीट मैट्रिक्स यहाँ पर इंफॉर्मेशन आ चुका है और यहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुका है। तो चलिए इनको हम चेकआउट कर लेते हैं सीट मैट्रिक्स को। सो यहाँ पर कुछ इस तरीके का हमको दिखाई देता है, Atal Bihari Vajpayee medical university Uttar Pradesh, BSc nursing चार साल। और आपको तो पता ही होगा कि जो आपका बीएससी नर्सिंग का कोर्स होता है बहुत ही अच्छा कोर्स इसको माना जाता है, प्रोफेशनल कोर्स में इसको गिना जाता है। जी हाँ बिल्कुल ठीक है, जिस प्रकार आपका एमबीबीएस होता है, बीडीएस होता है, ठीक है, उसी तरीके का ये प्रोफेशनल बीएससी नर्सिंग कोर्स होता है, ठीक है। और भी यहाँ पर चलो कुछ इंफॉर्मेशन जारी की है उसको देख लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह नोटिफिकेशन साफ साफ मेंशन किया हुआ है, डेट यहाँ पर आ गई है। अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ से संबंध, यानी कि उससे रिलेट समस्त जितने भी नर्सिंग कॉलेज है उनको सूचित किया जाता है कि आपका जो सत्र 2022 यानी कि आप 2022 में जो बीएस नर्सिंग कोर्स में प्रवेश लेने जा रहे हो ना, उसके लिए प्रवेश हेतु काउंसलिंग, ये देखो तो काउंसलिंग की गुड अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। और बहुत सारे विद्यार्थी मेरे से बोल रहे थे सर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर चाहिए, उसकी भी बात यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। कुल मिला के पूरा का पूरा वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। तो यहाँ पर काउंसलिंग का अपडेट इन्होंने जारी कर दिया है और यहाँ पर नर्सिंग कॉलेजों में स्वीकृत सीटों की संख्या जो आपकी मैट्रिक्स उपलब्ध करवाया जाना है कुलपति महोदय के निर्देशानुसार। तो यहाँ पर जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है 16 अगस्त 2022 के 3 बजे तक, यानी कि 16 अगस्त 2022 को सीट मैट्रिक्स यहाँ पर उपलब्ध करवाया जाना है। अब यहाँ पर 16 को सीट मैट्रिक्स मिल जाएगा, यानी कि कहाँ पर कितनी सीटें हैं, ठीक है, बॉयज़ के लिए कितनी है, गर्ल्स के लिए कितनी है, ये सब 16 अगस्त 2022 को ऑफिशियली वेबसाइट पर मिल जाएगा। और वीडियो तो हम बनाए देंगे क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, तो आपको सबसे पहले मिलेगा।
अब बात आती है काउंसलिंग की। काउंसलिंग कब होगी? तो देखो 16 को तो आपका क्या आएगा यहाँ पर, सीट मैट्रिक्स जारी होगा। तो आपको पता है कि सीट मैट्रिक्स के तीन दिन बाद हमेशा काउंसलिंग का शेड्यूल जारी होता है। तो यहाँ पर उन्नीस बीस के आसपास, उन्नीस बीस बीस अगस्त मान लो आप, तो इसके आसपास यहाँ पर काउंसलिंग का अपडेट आपको मिल जाएगा और काउंसलिंग आपको करवा लेनी है। अब यहाँ पर कौन-कौन करवा सकते हैं वो तो आपको कमेंटों से पता लगेगा, क्योंकि आपको तो पता ही होगा कि आपके मुकेश सर हर एक कमेंट का रिप्लाई देते हैं। अगर यहाँ पर आपके कम नंबर है तो बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, राजस्थान में फॉर्म आने वाले वहाँ पर ट्राई कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, क्योंकि हमने आर यू एच एस की जो बुक है वो उपलब्ध आपको करवा दी है। ये लीजिए R U H S B S nursing entrance exam की किताब, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर ये किताब कहाँ पर मिलेगी, तो इसके लिए आपको MKS academy app download करना होगा, जिसका लिंक नीचे दे रखा है, लॉगिन कर लेना, ये किताब वहीं पर आपको मिलेगी। बहुत ही शानदार किताब है आर यू एच एस वालों के लिए स्पेशली, ठीक है ना। तो आपको सिलेक्शन दिलाकर ही रहेगी ये। सो यहाँ पर आपके कमेंट मैंने ओपन कर लिए। रूबी पटेल का कमेंट है, you are great teacher, thank you so much. Regular विद्यार्थी है रूबी पटेल हमारे, बहुत बहुत धन्यवाद। शिवान यादव को बहुत बहुत ढेर सारा धन्यवाद, ठीक है। Prem Saini thank you so much, हर एक वीडियो में कमेंट आपका हमको देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा धन्यवाद। रीना साहू आप तो रेगुलर हो ही सही, ठीक है, दिल से धन्यवाद। एम जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Diksha Rajput thank you so much. Kiran का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पे। रीना साहू आप हमारे सबसे बेस्ट टीचर हो, दिल जीत लिया रीना साहू ने। चलो यहाँ पर लाइक कर देता हूँ मैं कमेंट को, ठीक है। अगला happy Rakshabandhan sir, happy Rakshabandhan, आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। Aruna Singh thank you so much sir, thank you. Vandana Yadav को बहुत बहुत यहाँ पर हैप्पी रक्षाबंधन। और काजल सिंह, देखो आप सभी भाई बहनों का ऐसे प्यार मिलता रहा तो आपको तो कोई भी दिक्कत हम यहाँ पर नहीं आने देंगे। Good morning, good morning Shivan Yadav, बहुत बहुत हैप्पी रक्षाबंधन। सो यहाँ पर चेकआउट हम कर लेते हैं। दिल्ली में कब आएंगे? दिल्ली में जो फॉर्म है ये आपके लास्ट अगस्त में देखने को मिलेंगे। नरेश कुमार सर मुझे R U H S college के लिए कितने नंबर चाहिए और अदर स्टेट से हूँ, तो देखो डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए। तो नरेश ऐसा है कि आर यू एच एस में आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और कम से कम आपको सिक्सटी फाइव के अबाव चाहिए नंबर। अगर आप सेवेंटी लेकर आते हो ना तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट रहेगी, आपके लिए बहुत ही अच्छा चांस रहेगा। तो यहाँ पर सत्तर नंबर लाने का प्रयत्न करते हो तो नंबर वन कॉलेज आपको मिल जाएगा।
और अदर स्टेट से हो तो आपको दसवीं बारहवीं की मार्कशीट और आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट ये आपको चाहिए। Kajal Singh L L R M medical college Meerut Uttar Pradesh B S nursing form update. देखो ये जो आपने बताया लाला लाजपत राय, तो इसमें जो प्रवेश है वो आपका के जी एम यू से होगा। जो के जी एम यू का एग्ज़ाम आपने दिया है उसी के द्वारा आपको इसमें प्रवेश मिलेगा। अभी तो मैंने कल आपको बताया ही था कि कौन-कौन से कॉलेज में आपको प्रवेश मिलेगा, तभी तो आपसे बार-बार बोलता हूँ कि वीडियो को पूरा देख लिया करो, आपका ही फायदा है, आपका भविष्य बनेगा, आपका करियर बनेगा, आपके माता-पिता का नाम रोशन होगा। आपको पता है कि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं दो-दो घंटे की मूवी को देख लेते हैं, वो भी कम पड़ती है, तीन-तीन घंटे की मूवी को देख लेते हैं। बट आप अपने करियर से जुड़ा हुआ वीडियो को कम से कम 10-15 मिनट का वीडियो होता है, देख लिया करो ना, आपकी ज़िंदगी सुधरेगी। Sanju Kumari, wish you good morning sir. Jharkhand में बी एस नर्सिंग, देखो झारखंड में अभी B S nursing G N M और ए एन एम के फॉर्म नहीं निकले, कब निकलेंगे? लास्ट अगस्त में संजू जी आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत ही जल्द यहाँ पर निकलेंगे झारखंड में। नरेश सर, हरियाणा में गवर्नमेंट कॉलेज की कितने नंबर चाहिए? देखो वही कम से कम 65 तो आपको चाहिए चाहिए। दीक्षा राजपूत सर जी एमपी के फॉर्म कब तक निकलेंगे? सितंबर में। Rihan Ansari sir BS nursing में एडमिशन कितने नंबर पर होगा प्राइवेट कॉलेज में? कौन सी कॉलेज की बात आप कर रहे हो? प्लीज़ पूरा अपडेट यहाँ पर लिखा करो, ठीक है। मनीषा चौधरी, एएनएम काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी मध्य प्रदेश की? देखो गवर्नमेंट को प्रस्ताव हमने भेज दिया है, जैसे कोई भी अपडेट आएगा तो तुरंत आपको इन्फॉर्म कर देंगे। Sneha, happy Rakshabandhan sir, happy Rakshabandhan Sneha, आपको आपके परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। आरती सर, आपने आयुर्वेदिक नर्सिंग वाले वीडियो में मेरा कमेंट का रिप्लाई नहीं दिया, ओह my God, ये तो गलती हो गई। देखो कोशिश तो हम करते हैं, बट कोई बाय चांस हमसे छूट गया होगा, कोशिश तो हम हर एक की करते। देखो आपके सामने मेरे कमेंट सारे ओपन कर रखे, अब आपका देख लिया तो नीचे का, फिर उससे नीचे का, देखो मैं छोड़ तो नहीं रहा, ठीक है, बट बाय चांस अगर छूट गया तो कोई दिक्कत नहीं, अगेन कमेंट कर दिया करो, ठीक है। अंकिता, क्या बी एस नर्सिंग में भी प्लेसमेंट कॉलेज आते? बिल्कुल आते हैं, क्यों नहीं आते? टॉप के जो कॉलेज है वो प्लेसमेंट में ही आते हैं। महिमा पांडे सर, एमपी में भी फॉर्म निकले क्या? अभी तो नहीं निकले, सितंबर में निकलेंगे। सर कोई अगर अदर स्टेट से फॉर्म अप्लाई करे तो कट ऑफ कितना चली जाते हैं? सत्तर के लगभग, ठीक है, हाँ बिल्कुल इतना ही जाता है।
और B S N entrance exam की राजस्थान कर सकते हो नरेश, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अरुणा सिंह, सर जी ए बी अटल बिहारी वाजपेयी काउंसलिंग हो रहा है क्या? बीस के आसपास होगा अरुणा, मैंने बोला ना कि बीस के आसपास, क्योंकि सोलह को तो आपका सीट मैट्रिक्स ही आएगा ना, तो बीस के आसपास आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। और वैसे चिंता क्यों करते हो, हर एक काउंसलिंग का अपडेट आपको हमारे MKS अकेडमी ऐप पर मिल जाएगा। हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, अगर आपने डाउनलोड कर रखा है MKS अकेडमी तो सबसे पहले वहीं पर आपको मिलेगा। दिल्ली का कब आएगा? तो दिल्ली में तो अभी टाइम लगेगा, लास्ट अगस्त तक। 91 नंबर है ना यूपी में, तो प्राइवेट मिलेगा। कल वे सर राजस्थान में जेएनएम नर्सिंग के फॉर्म कब आएंगे? ये आपके सितंबर में निकलेंगे। आयुष सर नागपुर महाराष्ट्र में जेएनएम के फॉर्म कब आएंगे? तो यहाँ पर फॉर्म का वीडियो बनाना होगा अलग से, जो कि आपको दूसरे चैनल पर मिल जाएगा। सर यूके का नर्सिंग का रिजल्ट कब तक आएगा? यूके का वीडियो मैं बना दूंगा शाम तक। आक्सी प्रिया सर झारखंड में फॉर्म कब आएंगे? तो लास्ट अगस्त में आ जाएंगे। हार्स वाले भी एनएम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। नरेश सर हरियाणा में बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब आएंगे? निकल गए रोहतक के नरेश, रोहतक के निकल गए। और कोई यूनिवर्सिटी है तो बता दो, वहाँ का अपडेट मैं आपको दे दूंगा। Good morning sir, good morning. Haryana में बीएस नर्सिंग के फॉर्म कब निकलेंगे? वीडियो मिलता रहेगा नरेश आपको, चिंता क्यों करते हो, हर एक फॉर्म की जानकारी हमारे यहाँ पर मिलेगी आपको। नीतू सैनी सर आयुर्वेदिक कोर्स के लिए ओबीसी की मेरिट क्या है? देखो कम से कम 85 तो होना चाहिए ट्वेल्थ में। हैप्पी रक्षाबंधन हिमांशु, ठीक है। सुरभि साहू को सर रिप्लाई दे दीजिए, रिप्लाई दे रहे हैं ना हम, वीडियो पूरा देखो आप बस। राहुल राजस्थान में कब आएंगे? तो राजस्थान में आपके आने वाले हैं लास्ट अगस्त में। तो मैं यही कहूँगा MKS अकेडमी ऐप डाउनलोड कर रखा होगा तो form, counselling, merit list, cut off, पुराने पेपर वहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। तो डाउनलोड कर लेना MKS अकेडमी को, सारा न्यूज़ आपको वहीं पर मिलेगा। लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में।